गुद मॉनिंग फ्रेंड कैसे आप सब आई वोप सब अच्चे होंगे अपने घर मस्त होंगे और मैं भी मस्त हूं और अभी बज रहे हैं साड़े छे और बच्चे गया हैं सामने तन्य जमान में क्योंकि आज अश्टमी है तो लोग कोई अश्टमी पूछता है तो कोई तो हम नौमी करते हैं और यहां पर मेरी फ्रेंड से दो तीन वो अश्टमी करती है तो बच्चे उनी के आँ चले गए थे सब 6 बजे और साब बच्चे का बच्चों का स्कूल है क्योंकि आज छुप्टी नहीं है बच्चों की और मैं भी उनी को देख नहीं हूं जैसे वा अपनी गली में और उनी को देख रहे हैं आप से और भार मेरी साफ सपाई करती है पुरी धुलाई उलाई गंड़ों में पानी बगएरा भार भी छड़काओ कर दिया है ताकि धूल लाएं क्योंकि बहुत ही धूलाती है और दो तीन दिन से तो ऐसा मौसम हो रहा है बादल अब अवसम आए तो देख और अपने पानी गरम करने रख दो अग्यार गरम फोर रहा है और सभान को लेगेवारी साथ बजी मैं और पूजा करूंगा थे नौन मौनी का मतलब अश्टमी पुरा आगम मेरा परत रहेगा और कल जमने अगरे खिलाओंगे अपर साथ बाट ले चलुँ है कि अभी जाओंगी को भी ले चलोंगी अपने साथ मंदिया और कुछ दिनों बाद यहां पर हमारी कलोनी के मंधिल में जागरण तो आपको भी ले जुन गई अपने साथ कल छोड़ के परसो ऐसा है था देखो गाइस बच्चे आ गया है बच्चे आ गये कन्या खाके देखो गाइस बच्चे आ गये कन्या खाके और आदे बच्चे उदर खेल रहे हैं तुमने बैक क्यों टांग लिया भी से अभी पूरे तुम्हार रपस साथ बज़ रहें दस मिनट है भी साथ दस पर जाओ गए देखो गाइस बच्चे चले गए स्कूल और अब मैं पच्चा गया हूं नहाने देखो गाइस मेरी घर के पूजा हो गई है और अब मैं जा रही हूं मंदिर और उपर मेरे तीट चल रहा है अब मैं जा रही हूं मंदिर मेरी थाली तयार हो गई है आपके अब मैं आपको मिलूँगी सिधा मंदिर में या फिर रास्ते में देखो गाइस अभी सुबह के 9 बज़ रहे हैं और इतनी थेज धूप हो गई है ऐसे लग रहा है पदा नहीं किता बड़ा दिन हो गया है पर अभी 9 बज़ रहे हैं ज्यादा टाइम नहीं हुगा है पहले भी चले जाती पर अगर दुकान में कोई आगया था इसलिए मैं उनको समान देने लग गई है इस मैं मंदिर पहुंच गई हूँ यह मंदिर का गेट है आई जै माता दी है सभी भक्त जन्राइब दर्वार की जै हज़ो गया जैस मैंने सनी देव महराज की पोजह कर ले अब महां जारही हूँ घर मंदिर से जै माता रहनों की जै हो और यह है हमारा खुबसूरत मंदिर जो कि आप मेरी बीडियो में देखते ही हूंगे देखो गाईज मैं मंदिर से आ गई हूँ और मंदिर से आकि बापनी शॉप में बैठ गई हूँ क्योंकि अब हज़बेंट जी करेंगे नास्ता हम बैठेंगे तब तक शॉप में तेखो गाईज डोल वाले भई आये डोल बेजने हर गली में जा रहे हैं ही देखो गायज तुकान में हो चुका है बहुत ही मैसा अम मैं इसी को सख करने वाली हूँ ह्लत अहला में जाना भी हुँ देखो गाय जैसे ही में चाई पीने वाले ती तब wzgl mü estranे हैंise सब्जी मेरे लिए आज वींड से लिए और सिमलमरच बहुत पसंद और बुर्फ दिन मेरे लिए दिन में अगर ख़ते हैं इसलिए मेरे खीले लिए है घ्री और फिर्टे बना रही हूं गठल रएं पनाये जारी है अगर फ्राइब करूंगो स्के बाद मिलशी शेठी यह है तेखो गाइस टेट बच्च किया और बच्चों की छुट्टी हो गई है और मैं भी देख रही हूं बैल बच्च कही है अब चुट्टी हुए बच्चे भार भी आ गए देखो गाइस स्कूल का गेट खुल गया है देखो गाइस मैंने खरबुजा लिया था तो इस बच्चे भी खा रहे हैं और मैं भी खा रही हूं क्योंकि बच्चे स्कूल से आने के बाद फूट्स खाते हैं फिर खाना खाएंगे थोड़ी दिर में मुस्कुरा रहे हैं बच्चे मुस्कुरा रहे हैं देखो गाइस अभी रात के बच रहे हैं साडे नौ और हम जा रहे हैं अपने गाउं क्योंकि हम कल खिलाएंगे गाउं में Karnia क्योंकि मेरे जो कलस था र शिराएथे वही ते अग्यारी वगधरी सब गाउं में सासो माने करी तो अब मैं जा रही हूं काउं और हम मिलेंगे आपको सुभे यहां बरेली में कन्या बन्या लाने के बाद फेर मैं यहाँ पर साथ बाठ हूँगी बच्चों को और फेर मैं अपना परद खोलूँगी तो आपको मिलती हूँ आपको मिलती हूँ एकल के ब्लॉग में देखो गाई इस आगे परात है चलो हम भी देख लेंगे परात का डांस कैसे हो रहा है कर भी रहे हैं की नहीं कर रहे हैं अरे वाँ अरे वाँ